नमस्कार बच्चों खचा Chuckे मेरे साथ आज Hindi reader के पाट साथ साहसी बनो इस पाट का revision करेंगे बच्चों यहां आज हम revision में शब्दर्थ, वावे कल्पिय प्रश्न और लगुत्तर ये प्रश्नों का revision करेंगे शुरू करते हैं अपना रिविजन ये लए शब्दी आपके शब्दर्थ हैं तो यहां से हम शुरू करते हैं ललक मीस इच्छा अनाथ मीस जिसके माता पिता ना हूँ निदड़क मीस बिना फिक्र किये तरक्की मीस उन्नती निहारना मीस ध्यान से देखना पताका मीस जंडा फूले न समाना अत्यदिक प्रसन होना अब आते हैं बच्चो बावविकल्पिय प्रशन सही उत्तर पर सही का निशान लगाईए बालक को किसने पाला पोसा था प्रशन है बालक को किसने पाला पोसा था ओप्शन है चाची ने पादरियों ने गाउं के लोगों ने या दादी ने तो सही उत्तर है पादरियों न प्रशनम्मर दू है किसी कारे में बालक का मन नहीं लगता था किस कारे में बालक का मन नहीं लगता था option है इसके दरजी के कारे में, पढ़ाई लिखाई में, सेना के कारे में या घरेलू कारे में तो सही उत्तर है दरजी के कारे में इसके बाद प्रश्ण नमर तीन है बालक जिस जहाज पर भरती हुआ वह कौन सा जहाज था ओप्शन है यात्री जहाज था लडाकू जहाज मालवाहग जहाज या पर्रेटन जहाज तो इसका उत्तर है लडाकू जहाज प्रश्ण बचार बालक आगे चलकर क्या बना ओप्शन है पादरी वायू सेना नो सेना या थल सेना पती तो वह क्या बना था नो सेना पती बालक आगे चलकर नो सेना पती बना अब आते हैं बचो लगुतर ये प्रश्ण लगुतर ये प्रश्ण में पहला प्रश्ण है पादरियों ने बालक को एक दरजी की दुकान पर भरती करवा दिया था। बालक लडाकु जहाज तक कैसे पहुचा तो इसका उत्तर है बालक लडाकु जहाज पर छोटी सी नाव से पहुचा। जहाजों से मुकावला हो गया। दूसरे ही दिन फ्रांसी सी लडाकु जहाजों से मुकावला हो गया। अगला प्रश्ण प्रश्ण नमबर पांच है किस समय बालक की उन्नती का सिलसिला जारी रहा। या किस कारण बालक की उन्नती का सिलसिला जारी रहा। इनका आप रिवीजन करेंगे और इसके बाद दीगृत्तर ये प्रश्ण है आपके आर्थग्रहण वाले प्रश्ण है और बुक एक्सरसाइज है जिसमें ग्रामर पार्ट भी है वो भी आपको रिवाइज करना है। केवल रटना ही नहीं है आपको इसको इन प्रश्णों को शवदर्थों को याद करके लिखे देखना है जिससे के आपका लेख भी सुधरेगा और आपकी गलतियां भी कम होगी। धन्यबाद।